आज हम पढ़ने वाले हैं यूनिट फाइव क्लास टू की बहुत शांदार पोयम है आपको तो पता ही है चोटे बच्चे पहले क्या पढ़ना पोयम फिर स्टोरी जू मैनर्स पोयम का नाम क्या है जू मैनर्स जू मैनर्स का मतलब होता है जब भी आप कभी किसी जू में जाओ zoo का मतलब चिडियागर जहां पे बहुत सारे जानवा रहते हैं इसको zoo बोलते हैं वहां पे आपको क्या-क्या manners follow करना है manners मतलब तरीके ऐसा करना है be careful what you say or do ओहो क्या करना है be careful बड़ा साउधान नी वरतना है जो आप कहते हो या करते हो when you visit the animals at the zoo जब भी आप zoo के animal को देखने जाओ be careful बहुत साउधान रहना don't make fun of the camel's hump जो उट की बहुत बड़ी पीट रहती है उसको बोलते हम उट के उपर आपने देखा होगा ना बहुत बड़ा ऐसा उट के रहता है उसको क्या बोलते है camel's hump he is very proud of his noble bum camel को ये उसकी पीट जो उटी हुई रहती है वो बहुत अच्छी रहती है आप उसका fun मत बनाना don't laugh too much at the chimpanzee chimpanzee जो बंदर के जैसा दिखता है उसको बोलते है chimpanzee उसके उपर हसना मत he thinks he is as wise as you or me जितनी बुद्धी आप में और मुझ में है सेम बुद्धी chimpanzee चोसता है उसमें भी है camel को भी मत हसके देखना chimpanzee को भी and the penguins penguins ही होता है ये देख लो ये जो है न ये जो रह रहे हैं ये penguins है ये जो पानी में है वो क्या है penguins and the penguins shirting around the lake strutting का मतलब होता है अकड के चलना strutting का मतलब क्या होता अकड के चलना वो घमन से चलते न उसको बोलते strutting strutting मतलब अकड के चलना strutting around the lake can understand remarks you make वो जो चल रहा है न penguins वो तुमारे पूरे remarks को सुन सकता है समझ सकता है treat them as well as they do and you will always be welcome at the zoo अगर आप उन से अच्छे से बरताओ करोंगे तो वो भी आप से अच्छे से बरताओ करेंगे और आपको सब लोग welcome करेंगे new word proud proud का मतलब क्या होता घमन noble बहुत अच्छा wise बुद्धीमान penguins अभी बताया कैसे दिखते है strutting अकड के चलना remarks का मतलब होता किसी को कोई भी comment देना remarks का मतलब क्या होता किसी को कोई भी comment देना जैसे अपनी teacher लिख दी ना good bad वो remark होता है what do you see at the zoo क्या दिखता है बहुत सारे animals तो answer आएगा we see animals और यहां से at the zoo क्या answer बनेगा we see animals what does the camel have on its back क्या है camel के back पे hump camel has h-u-m-p hump यहां से आजाएगा on its back हो गया answer have you been at a zoo क्या आप कभी zoo गय हो yes name the animal which you have seen in the zoo say the names in your own language and then in English जो जो जानवर आपने zoo में देखे पहले हिंदी में अपनी जो भी भाशा है उसमें बोलना फिर इंग्लिश में बोलना name the animal you like the most why आपको सबसे ज़्यादा कौन सा animal पसंद है और क्यों में को सबसे ज़्यादा पसंद है लॉयन वाई क्योंकि वो पावरफुल है because it is powerful because it is powerful I like लॉयन because it is powerful do you feed any animal at the zoo बाप रे बाप animal को और खाना नहीं भाई मैं तो नहीं और zoo में नियम भी है कि नहीं खिलाना क्योंकि क्या होता पता कोई का भी खाना उनको सूट करे नहीं करे गलत है ना कुछ भी खिला दो should we tease tease का मतलब होता चिढ़ाना tease का मतलब क्या होता चिढ़ाना जैसे अपन वो जीव दिखाते दाथ दिखाते ना उसको बोलते tease करना tease करना मतलब चिढ़ाना टीज करना मतलब चिढ़ाना शुट वी टीज अनिमल आंसर क्या जाएगा गलत बात है कोई तुमको चिढ़ाए किता बुरा लगेगा अब जो टीचर बोलेगी उस पर आपको टीक लगाना है यह मैं थोड़ा समझाता हूँ ध्यान से सुनना यहाँ पर क्या होता है आपका प्रनंसियेशन ठीक करना है उच्चारन देखो कितना अंतर है किस किस शब्द में मैं बोलूँगा आप ध्यान से सुनना इट पहले मैंने क्या बोला इट अब मैं क्या बोलूँगा एट इसको कैसा बोला मैंने इ, ट, इसको कैसा बोला मैंने, ए, ट, उचारन में देखो, इ, ए, अंदर समझे न, इ, ए, ऐ, ऐसा सेम यहाँ पे होगा, ठिंक, ठेंक, यह क्या है, था में छोटी की मात्रा, यहाँ पे था में ए की मात्रा, इ, ए, उचारन करना सिखा रहा है वो किसका, इ का और ए का, ठेंक, ठेंक, फन, फेन, फन, फेन, मच, मैच, वेल, वाल, वेल, वाल, यह क्या है, वेल, और यह क्या है, वाल, अंदर समझे आप वो क्या बोलना चाह रहा है, यह आपका उचारन सहीं कराएगा, कि आपको उचारन करते आना चाहिए, say aloud, bump, bump का मतलब वोई, उंट के पीछे जो रहता उसको बोलते है, bump, crowd मतलब भीड, noise मतलब आवाज, price मतलब ये price इनाम, crow मतलब का हुआ, hump वोई जो उसके पीड पे है, dump का मतलब होता किसी चीज़ को पटकना, dump का भी होता, मक्की भी होता, हो गया let us sing and act sing भी करना act भी करना, the elephants walk like this and that, he is so tall and so fat, elephant ऐसा चल रहा है और वो बहुत ज़्यादा ऊचा भी और बहुत ज़्यादा मोटा भी है he has no fingers, he has no fingers, he has some toes, उसकी कोई उंगली नहीं है, बस पैर में नाखुन है but oh my goodness, what a big nose, देखो कितनी लंबी नाख है, aha make sentence using this and that, किसे sentence बनाना है this से और that से तो देखो, this is book पहला sentence क्या बन जाएगा this is book, और वहाँ पे pen है, तो बन जाएगा that is pen, this is book that is pen, this is ये राम है, तो this is राम, वो शाम है, तो that is शाम, बन गए sentence using this and that a visit to my village अब एक विजिट हो रही है, मेरे गाउं की in June, we went to, यहीं से देखना, वो सीधे वर्ड आपको यहीं से लाके देगा कहां क्या हो रहा है हम कहां गए, यहां, यह गाउं के जैसा दिख रहा की नहीं दिख रहा, तो गाउं को इंग्लिश में क्या बोलते है, village तो in June, we went to a village वे और मैं, यह दाजी दिख रही की नहीं दिख रही, दाजी को इंग्लिश में क्या बोलते है grandmother, यह यहां पे ले आना she has a farm, on a farm farm मतलब खेद, there are many animals there are two, यह दो गोड़े दिख रहे की नहीं दिख रहे, तो यह horses को यहां पे ले आना h, o, r, s, e, s यह horses आ गया, यह एक cat दिख रही की नहीं दिख रही, तो यह cat को उठाके, यहां पे ले आना, बोलो, यहां तक सौन में आया with, cat के बच्चों को क्या बोलते, बोलो, बिल्ली के बच्चे kittens, तो यहां पे किसको ले आना, kittens को, यहां तक के पहुचे की नहीं पहुचे, इसको रब करते, फिर अपन आगे चलेंगे village पहुच गए, village में grandmother है, two horse है, one cat है, क्या है, two horses है, one cat है, और उसके क्या है, बच्चे चोटे-चोटे, उनको क्या बोलते, kittens ठीक है, three यह बताओ, यह dog है की नहीं है यह क्या है, dog three है तो हो जाएगा, dogs ठीक है, it's this, यह हो गया, यहां पे complete three dogs, one अब मैं देखते से ही लिख दूँगा, यह क्या है यह क्या है, मुर्गी यह क्या है, मुर्गी, तो यह क्या हो जाएगा hen, यह क्या है, मुर्गा तो यह क्या हो जाएगा, cock यह क्या है, cow every morning she feeds her animal with, यह क्या है grass, यह क्या है, milk they drink water from a dash on the farm water कहा से पीएंगे वो, इसमें देखो, पानी की चीज क्या है P-O-N-D, यहां पर आजाएगा P-O-N-D, कहानी समझना एक बार की बात है मैं गाउं गया, देख लो कहां कहां जा रहा है, वो सब बताएगा कहां गया, गाउं, किसके घर दादी के घर, दादी के गाउं ओके जो घर है वहाँ पर दो गोड़े हैं, एक बिली है उसके बच्चे हैं तीन डॉक्स है, और क्या है बोले, तुमारी दादी के घर तो बोले, एक मुरगी है, एक मुर्गा है एक गाए है, और गाए क्या करती है तो बोले, गाइ अपने बच्चों को कभी घास खिलाती है, कभी दूद पिलाती है और वो वहाँ पे जो तालाब है वहाँ से पानी पीते है composition corner look at the picture and fill in the blanks picture देखना और banks बनाना this is, यह क्या है makki, तो उसको इंग्लिश में क्या बोलते be, this is a be, it has dash on its wing इसके wings पे देखो line दिखरी की नहीं दिखरी, तो यहाँ पे क्या जाएगा lines, पहले में क्या एगा be, दूसरे में क्या एगा lines, it has dash antenna, देखो उसके antenna कितने है 2, तो यहाँ पे क्या जाएगा two, तीसरे में क्या जाएगा two, यहाँ तक पहुचे की नहीं पहुचे, बोलो क्या है, be और उसके क्या है lines, skype, wings पे wings मतलब punk और उसके पास में कितना antenna है two antennas it buzzed around buzz का मतलब होता बन बनाना buzzes का मतलब होता बुन करती न कहाँ पर करेगी flowers तो it buzzes around the flower it dash and dash come to the goo यहाँ पर आ गई वो bu double z buzzed and come to the zoo two, चिला चिला के गुन गुना के वो कहाँ पर आ गई zoo में आ गई बोलो कौन है, पहले नमबर पर बताओ कौन है bee कौन है, bee और क्या है उसके punk पे line और कितना antenna है two और क्या करती है वो buzz करती है कहाँ पे around the flower फिर buzzed and buzzed and come to the zoo हो गया help the bee to reach its home ये bee को अपने घर पहुचाते है अपन मैं पहुचाता हूँ अब भी ये bee को उठाया मैंने ये लेके गया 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 पहुचा दिया ये क्या मिला उसको tree ये क्या मिली इसको की ये क्या है टी ये टी राइम करा ना सब राइमिंग बोरी की नहीं हो रही पहुच गई वो भी अपने घर लुक एट दा पिक्चर फिल इन दा ब्लेंक्स इस पेलिंग बोलना ल आई ओ एन लॉयन टी आई जी एर टाइगर डी बले आर ये जे असी के एल ये क्या है जेकल अल ये क्या है मंकी इमो एन के ए वाई मंकी ये क्या है जिराफ जी आई आरे डबल एफ इ जिराफ चिम्पेंजी चिम्पेंजी हो गया इस पेलिंग याद रखना मैं लिख दे रहा हूँ लिख दी जिराफ गार पूरा कैपिटल में लिखना डबल एफ ए जिराफ ए चिम्पेंजी मोन केवाई यह क्या है मंकी मोन केवाई जैकल जेए सी के अल वॉल्फ डबलू ओ ल एफ वॉल्फ हो गई इस पेलिंग का ताम लेट्स मेक दे नॉइस डेट अनिमल मेक रोर लाइक रोयन लिआन की जैसा रोर मतलब दाहर ना जैसे घोड़ा ही नीना था ना उसको इंग्लिश में बलते हैं नी पार्ख भा़ बाव मो लाइक आंका काव अमा रंबाना चिरफ लाइक अ स्पेरो का मतलब ओता गौरिया चैटर लाइक अ मंकी blit like a goat grunt like a pig pig के जैसी आवाज निकालना है यहाँ पर बताओ यह क्या है मैं बताता हूँ यह क्या है यह है d y n o s o u r dinosaur क्या है यह dinosaur फिर आगे चलते हैं अपन let us practice यह practice करना आप बनाना कैसे बनाना है cursive writing सीख जाओंगे funny bunny बहुत बड़ी है किसकी funny bunny one day a nut fell on bunny funny bunny के उपर क्या गिर गया एक nut the sky is going to fall said funny bunny funny bunny क्या बोलता है आश्मान गिरने वाला है I must tell the king में को जाके राजा को बताना चाहिए on the way he met henny penny way में उसको कौन मिला henny penny the sky is going to fall said funny bunny funny bunny बोलता है sky गिरने वाला है I am going to tell the king मैं जाके राजा को बता रहा हूं I will come to said henny penny and off they went to find the king इसने बोला चलो मैं भी चलता हूं राजा को बताने अभी एक था अब दो हो गया rabbit भी हो गया rabbit के बाद में hen भी हो गई the sky is going to fall said funny bunny ये funny bunny क्या बोलता है आसमान गिरने वाला है I am going to tell the king मैं जाके किसको बताने वाला हूं king को I will come to said cocky lucky hen भी हो गया cock भी हो गया and off they went to find the king चले वो किसको डूढने राजा को डूढने on the way they met lucky ducky अब कौन मिल गई duck पहले hand मिली फिर cock मिला अब कौन मिल गई duck the sky is going to fall said funny bunny funny bunny के एक ही लाई ने क्या बोल रहा sky is going to fall I am going to tell the king I will come to said lucky ducky ducky क्या बोलता है मैं भी आता हूं बोलने के लिए and off they went to find the king on the way that met a pussy goosey goosey मिली the sky is going to fall said funny bunny I am going to tell the king I will come to said pussy goosey and off they went to find the king on the way they met a voxy froxy अब foxी मिल गई fox सबसे ज़्यादा cunning होती है ये देखो पहले किसको लगा rabbit को rabbit के बाद को ना गई hen hen के बाद को ना गया cock cock के बाद को ना गई duck और अब last में को ना गया fox fox इनको सबको देखो कैसा देख रहा है खाने के लिए देख रहा है आगे देखना the sky is going to fall they all said we are going to tell the king आकाश गिरने वाला है हम जाके king को बता रहे है the king leaves here said the voxy foxy follow me fox चतर है बोलती आजाओ मैं तुम्हें बताती हूं राजा कहा रहता है and that was the end of funny bunny henny penny cocky locky lucky lucky and the pussy goosey सबको ले जाके उसने खा लिया बात समझ में आई ना nut गिरा उसने का चलो बताता हूं बताता हूं और सबको fox ने खा लिया fox बड़ा cunning होता है one day कौन गिरा था sky गिरा था कि nut गिरा था nut गिरा था funny bunny wanted to tell किसको बोलना चाहता था king को किसको बोलना चाहता था king को nut गिरा king को बताना था who said the word in the story बताओ किसने का ौच the sky is falling down किसने कहा funny bunny He just said Funny Bunny I must tell the king यह भी किसने कहा Funny Bunny पूरे वर्ड यहां पहे कौन बोल रहा Funny Bunny The king lives here यह किसने बोला Voxie Voxie किसने बोला Foxie Voxie किसने बола Foxie Voxie बोले मैं बताते हूँ The king lives here Follow me यह भी किसने बोला Foxie Voxie Foxie बोली थी ना follow me, foxy, voxy, what happened to the animal at the end, क्या हुआ था मैं तुमको बताऊ, fox ate them, fox ने उनको खा लिया, fox ate them in the end, fox ate them in the end, funny bunny, cocky, lucky, honey, penny, pussy, जुसी, voxy, foxy, ouch, pouch, couch, ये वाले शब्द पर रहे हैं, ouch, pouch, couch, follow, hollow, shallow, downtown, frown, break, clay, sway, ठीक है, circle the odd one out, ये सबसे अच्छा लगता है मैं को, जो अलग होगा, उसको अलग कर देंगे, अपन देखो कितना सराले मैं आपको अब भी सिखा देता हूँ, सबका end देखना, un, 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 और इसका end क्या है, e, तो ये out हो गया, बोल के देखो, बोलने में सब एक समान लगेगा, ये अलग लगेगा, bun, sun, fun, gun, one, अलग लगा की नहीं लगा, ऐसी निकालना है, जो अलग होगा वो अलग हो जाएगा, यहाँ पर फिर देखना, अगले वाले में भी मैं आपको अलग निकाल के देता हूँ, पहले वाले में ये निकल गया अलग, one, फिर यहाँ पर निकालते हैं, बोलो, ed, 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 और यहाँ पर set, अलग हो गया की नहीं हो गया, फिर देखो, he, me, b, t, देखो, ये अलग हो गया की नहीं हो गया, odd find the opposite of the words given fat का उल्टा क्या होता thin fall का उल्टा क्या होगा c-l-i-m-b climb fall मतलब गिरना climb मतलब चाड़ना समझे न दो fat thin fall climb start का उल्टा क्या होगा start मतलब शुरू करना उसका उल्टा stop मतलब रुख जाना come का उल्टा क्या होगा गो, बिक का उल्टा क्या होगा स्माल जमीन अबाद, फॉल का क्लाइम फेट का टी एचाइएं फेट पूरा लिख दिया फिर से फिल इन दा ब्लैंक्स विद दा करेक्ट वर्ड, ये स्टोरी के वर्ड आए, पूरे करेक्ट आएंगे अर रेड अवनी स्टोरी अव फनी रबिट वन डेर अनट फेल की फॉल, फेल फेल, मैं जैसी टीक हो जाएगा उसको अटा दूँगा फेल, अन हेड यहाँ पे पहला टीक हो गया, फेल on his head, he thought that the sky is falling so he go to tell the king, he went to tell the king so he go to tell the king on the way he met different animal all of them joined him at last they met a clever fox it took them to a forest and ate them all खा लिया सबको fox ने ओहो अरेंज करना है यह sentence है ना एक nut गिरा था तो यहाँ पे ऐसा बनेगा one day पहले क्या आएगा one day a nut one day a nut fell on funny bunny one day a nut fell on funny bunny बन गया one day a nut fell on funny bunny फिर अगला वाला देखना अगला वाला लिख के देता हूँ अगला वाला अगला क्या है falling down the sky is set funny bunny अब क्या हो रहा है the sky is falling down set funny bunny क्या है गा the sky is falling the sky is falling down said funny bunny the sky is falling down said funny bunny king I must tell क्या आएगा इसका I must tell the king I must tell the king lives here the king इसका बन जाएगा the king lives here क्या बन जाएगा the king lives here बन गया पूरा change only one letter of each word and make the rhyming word fell tell F की जगा T कर दिया down D की जगा T कर दो town king king की जगा और आप उसको K की जगा कर दो king king ring way say bet ret बना की नहीं बना M E T met M की जगा कुछ और कर दो और rhyming कर दो बस M को change कर दो E T जैसा का वैसा met bet bet का मतलब होता शर्त लगाना soon S की जगा T कर लो soon का tune भी हो जाएगा और N double N noon भी हो जाएगा फिर से बना दे रहा हूँ देखो down तो D की जगा क्या कर देना T O W N जैसे का वैसा K की जगा क्या कर देना R I N G जैसा का वैसा S की जगा क्या कर देना N O double N जैसे का वैसा B की जगा क्या कर देना R A T जैसे का वैसा M की जगा क्या कर देना B E T जैसा का वैसा W की जगा क्या कर देना S A Y जैसे का वैसा बन गया अपना rhyming word right names इनको बस नाम देना है ये बोलो ये क्या है ये छोटी सी है तो ये हैं ये बड़ा सा है तो ये कॉक ये इनका बच्चा है तो चिककान ये यहाँ पानी में रह रही है तो ये क्या बन जाएगी डख ये तेज है तो ये क्या बन जाएगी फॉक्स पिक्चर स्टोरी लोक एट दे पिक्चर नरेट दे स्टोरी इन यूर लेंवेज और देन इंग्लिश यू ट्राइ टू से दिस स्टोरी इंग्लिश मैं आपको हिंदी में बताता हूँ तीन रेबिट थे तीन रेबिट मतलब खरकोष बहुत बड़ी आनंद से गाजर खा रहे थे उनको टाइगर देख लेता है वो जाते है हाती के पास बोले हाती हमें बचाओ ये टाइगर हमको खा जाएगा हाती बोलता है तुम मेरे पीछे चले जाओ वो हाती के पीछे जाते है हाथी बोलता है ताइगर देखो उनको खाने से पहले मुझसे लड़ना पड़ेगा शेर बोलता है ऐसी बात है लड़ लेता हूँ हाथी बोलता है लड़ेगा पानी उठाता है और उसके उपर फेक देता है शेर घमासान का ताम Now I try to say this story in English Three rabbits were enjoying carrot Suddenly a tiger saw them Tiger wants to eat all the rabbits Rabbits go to the elephant Elephant said go back to me Hide yourself behind me Elephant start fighting with the tiger Elephant fill his trunk with the water Throw the water on the tiger The tiger walked away And rabbits leave happily with the elephant again How guys story complete यहाँ पर हमारी unit 5 complete हो जाती है बहुत अच्छे से Thank you very much हुई पस्याँ गल एक जह हैं बदागी दूelsब भी 00